Redmi Note 13 Pro 5G और Poco X6 के लिए गाइस जो नया HyperOS का update 1.0.8.0 का ऑफिशियल इंडियन Stable Update जिसका स्टेबल बीटा रोल आउट कर दिया गया है। पहले इसमें Bugs थे, फाइनली उसका स्टेबल बीटा अब रोल आउट कर दिया गया है, तो आप लोग बेफिक्र होकर इस अपडेट कर सकते हो। और इस अपडेट में आपको क्या खास देखने को मिला उसके बारे में बात करेंगे। उसी के साथ अगर आप लोगों ने इसको अपडेट कर लिया जिसमें मई का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल रहा है, बट आपको बग फेसेस हो रहे हैं क्योंकि आपने पहले इसे अपडेट कर लिया था, तो इस इशू को फिक्स कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपने क्या करना है, थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है जो कॉर्नर में आपको देखने को मिल रहे हैं। उसमें क्या आपको देखने को मिलेगा, डाउनलोड लेटेस्ट पैकेज। आप लोगों ने सिंपली इस पर क्लिक करना है, जो लेटेस्ट डाउनलोड पैकेज होगा वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आपने सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है। मेरे पास सेफ है तो मैंने सिंपली इस पर क्लिक किया। अब चेकआउट कर लेते हैं गाइस कि क्या आपको नए इश्यूज देखने को मिल रहे हैं और कौन से नए फीचर्स आए हैं और कौन से नए बग फिक्सेस देखने को मिल रहे हैं और इसकी जो परफॉर्मेंस है वो कैसी है। मई का सिक्योरिटी पैच पहले से ही इस फोन में अवेलेबल था, मतलब Poco X6 में भी और Redmi Note 13 Pro 5G में भी। उसी के साथ चेकआउट कर लेते हैं यहाँ पे ऐसा कोई चेंजेस देखने को मिला है, क्योंकि यहाँ पे कम्युनिटी में अनाउंस किया गया था एक नया फीचर डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में, वो भी एनिमेशंस का ही आइकन के। तो यहाँ पे एज सच मैंने चेकआउट किया हर ऑप्शंस को, तो मुझे वो नया ऑप्शंस देखने को नहीं मिला है। वो ऑप्शन अभी एट द टाइम ग्लोबल और चाइनीज यूजर्स के लिए अवेलेबल करवा दिया गया है। फ्यूचर में इंडिया के लिए भी अवेलेबल करवा दिया जाएगा, जिसमें स्पेसिफिक मेंशन था Redmi Note 13 Pro, but वो गाइस चाइना वाला था। उसी के साथ यहाँ पे चेकआउट कर लेते हैं और कौन कौन से नए चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। तो एज सच इंटरनली कोई चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं मुझे सेटिंग सेक्शन में। उसी के साथ गाइज यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि आपको डार्क मोड में हल्की सी ऑप्टिमाइजेशन मुझे ज़्यादा लगी है। आप लोग यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो ऑटोमेटिकली डार्क मोड को ऑन करने के लिए, ऑफ करने के लिए। इसमें हल्की सी इंप्रूवमेंट मुझे लगी है, तो आप लोग खुद भी चेकआउट कर सकते हो आपको कैसा लगा है। उसी के साथ टेक्स्ट इंप्रूवमेंट भी यहाँ पे देखने को मिल रही है, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। ये कोई नया फीचर नहीं है, बट ये पहले से ज़्यादा ऑप्टिमाइज हो चुका है, तो ये एक बेटर चीज़ है। उसी के साथ गाइस बात करते हैं यहाँ पे और क्या क्या चेंजेस है। सबसे पहले गाइस जो सिक्योरिटी अपडेट है गूगल प्ले सिस्टम ऐप वाला, वो गाइस एक मई से अपडेटेड है। यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर ही सकते हो। तो मैंने जो लेटेस्ट वाला है वो ऑलरेडी कर रखा है। इस अपडेट के बाद मुझे कोई भी नया गूगल प्ले सिस्टम अपडेट देखने को नहीं मिला है, जबकि हर बार एक नए अपडेट के बाद आपको ये देखने को मिलता ही था। उसी के साथ गाइस इसकी थ्रोटल टेस्ट भी कर लेते हैं, तो अराउंड एक मिनट तक इसकी टेस्टिंग करके मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। और तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो, ताकि फ्यूचर में भी गाइस आपको ऐसी कमाल की इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहे। तो यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो, कोई भी रेड लाइन देखने को नहीं मिली है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। उसकी जो परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि इस समय जो हाई है गाइस वो 162 है, एवरेज 154 है और जो मिनिमम है वो 140 है। तो ये गाइस ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी है। उसी के साथ यहाँ पे जो सिक्योरिटी ऐप है इसमें कोई मेजर चेंजेस है कि नहीं, तो यहाँ पे गाइस चेकआउट कर लेते हैं। बैटरी वाले सेक्शन में अभी भी आपको वो पांच ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। हाँ, अपडेट के बाद बैटरी ड्रेन नहीं हो रहा है, ये एक पॉजिटिव चीज़ है। उसी के साथ गाइस चेकआउट कर लेते हैं यहाँ पे और फीचर्स को, जहाँ पे सबसे पहले जो हाइड हिडन ऐप्स वाले फीचर है उसमें नई सेटिंग्स ऐड होनी थी, वो भी ऐड नहीं हुई है।
ऐप लोग भी गाइस पुराना देखने को मिल रहा है, प्राइवेसी प्रोटेक्शन में भी ऐसा कोई चेंजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं। उसी के साथ कैमरा में चेकआउट कर लेते हैं गाइस, तो यहाँ पे आपको एक छोटा सा एनिमेशन में चेंज देखने को मिला है, वो भी गाइस मोर वाले सेक्शन में। आप सभी को पता है गाइस कि ओवरऑल कैमरा में इंप्रूवमेंट होनी चाहिए थी, काफ़ी टाइम से यहाँ पे नहीं हुई है, मतलब ऑलमोस्ट सभी Xiaomi Redmi Poco devices में। और ये जो सेक्शन है ना गाइस शिफ्ट करने के, कलर चेंज करने के, इसका जो एनिमेशन है वो पहले से ज़्यादा स्मूथ हो चुका है। एनिमेशंस की बात कर ही रहे हैं गाइस, तो जो बग था हमारे आइकन एनिमेशन का, उसी के साथ यहाँ पे बूट लूप में फंस जाने का, वो अब काफ़ी हद तक फिक्स हो चुका है। आइकन एनिमेशन भी आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। उसी के साथ जो हिडन या फिर बोल सकते हो स्पेशल फीचर्स हैं, वो भी अब प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं, जैसे कि टैप प्लस हो गया, वो भी अब काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इसको कैसे इनेबल करना है इसके ऊपर मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, आप लोग चाहो तो जाके चैनल पे चेकआउट कर सकते हो। उसके बाद जो बेसिक फीचर है मेमोरी एक्सटेंशन का, ये भी काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। बाकी तो सारे आपको बेसिक फीचर्स देखने को मिल ही जाते हैं। ओवरऑल अपडेट सेफ है, बग फिक्सेस के साथ आया है, सिक्योरिटी पैच का अपडेट भी देखने को नहीं मिला टेक्निकली, बट अपडेट में ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और इसके जो ऑफिशियल लिंक्स हैं वो अवेलेबल हो चुके हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे, पब्लिक वाले भी बहुत जल्द लिंक अवेलेबल हो जाएंगे। उसके लिए आप लोग सिंपली टेलीग्राम पे जाके tech Stoker सर्च कर सकते हो, आपको हमारा चैनल देखने को मिल जाएगा, ज्वाइन कर सकते हो। और हमारा ग्रुप भी है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। और डेली बेसिस पे और भी आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है अपडेट्स के रिगार्डिंग। और उसी के साथ आप लोग हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, जहाँ पे बहुत सारे HyperOS के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन, अपडेट के रिगार्डिंग मैं बताता रहता हूँ। जैसे कि यहाँ पे HyperOS AI के बारे में बता रखा है, कौन कौन से नए आपके हिडन फीचर्स देखने को मिल रहे हैं, तो आप लोग वो भी चेकआउट कर सकते हो। तो कैसी लगी गाइस वीडियो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और ऐसी और वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो।